हेलो दोस्तों, फ्रोजन वेज स्टार्टर क्लास की एक और रेसिपी आज मैं फिर से शेयर करने आई हूँ। इस क्लास की रेसिपी का नाम है cheese Italian squares. Frozen cheese Italian squares को बना करके आप इसे लंबे समय के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। स्पेशलिटी की बात की जाए तो यह बहुत ज़्यादा क्रंची बनकर तैयार होता है। इसको ब्रेड क्रम्स के बिना ही बनाकर तैयार किया है। स्क्वायर्स के अंदर आपको इटालियन फ्लेवर देखने को मिलेगा जो बहुत ज़्यादा यमी है। इस टाइप की फ्रोजन आइटम आपको बाज़ार में कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी। सबसे बड़ी बात, इसको बिना प्रिजर्वेटिव के बनाकर तैयार किया गया है। तो चलिए देर किस बात की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। इटालियन स्क्वायर्स बनाने के लिए पहले थोड़ी सी सब्जियों को भूना जाएगा। इसके लिए लेना है एक बड़ा चम्मच के करीब बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, एक कप लेनी है कद्दूकस की हुई फूल गोभी। फूल गोभी से फ्लेवर बहुत ही अच्छा बनकर आता है। अगर आप फूल गोभी खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। आप यहाँ पर ले सकते हैं पत्ता गोभी। इन सबको एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पर अच्छे तरीके से भूनना है। ये देखिए, थोड़ी देर भूनने के बाद फूल गोभी खिली खिली सी हो गई। इसमें जो पानी था वह पानी जल चुका है। इसको कर देना है प्लेट में ठंडा होने के लिए। ब्रेड क्रम्स की जगह मैं लेने वाली हूँ पोहा। दो कप पोहा लेना है। पोहे में पानी डाल करके इसको एक बार अच्छे तरीके से धो लेना है। जो गंदगी होगी वह गंदगी निकल जाएगी। इसको अच्छे तरीके से धोने के बाद इसके पानी को अलग करूँगी और एक बार फिर से पानी में धोऊँगी। दो तीन बार पानी में धोने से पोहा अच्छे तरीके से साफ़ हो चुका है। अब मैंने इसको छलनी में डाल दिया है, जिससे कि थोड़ा बहुत जो पानी होगा वह पानी निकल जाएगा। इसको मैं पंद्रह मिनट के लिए रखकर छोड़ दूँगी, जिससे कि पोहा खिला खिला सा हो जाए। अब मैं ले रही हूँ मीडियम साइज़ के दो उबले हुए आलू, जिसका वजन ढाई सौ ग्राम है। आलू के पूरी तरह से ठंडा हो जाने के बाद इनको कद्दूकस करना है। स्टार्टर बनाने के लिए आलू आप कोई सा भी ले सकते हैं। इस बात का ध्यान रखना, आलू में पानी की क्वांटिटी कम से कम होनी चाहिए। उबलने के बाद आलू जितना ज़्यादा ड्राई रहेगा, स्टार्टर उतना ही बढ़िया बनकर तैयार होएगा। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कद्दूकस किया हुआ पनीर। यहाँ पर मैंने सौ ग्राम पनीर लिया है। पनीर से फ्लेवर बहुत ही अच्छा बनकर आता है। ये ऑप्शनल में आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच के करीब बारीक कटा हुआ हरा धनिया, भुनी हुई फूल गोभी के ठंडा हो जाने के बाद इसको भी इसमें ऐड कर देना है। एक छोटी चम्मच नमक ऐड करना है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। आधी छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर ऑप्शनल में आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर, मिक्सचर को तीखा बनाने के लिए आधी छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च का पाउडर। नमक और मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार रखें। आप इसमें अपने पसंद के अकॉर्डिंग कोई सा भी मसाला ऐड कर सकते हैं। मिक्स हो जाने के बाद मुझे मिक्सचर हल्का सा पतला लग रहा है। इसको टाइट करने के लिए मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा पोहा। पंद्रह से बीस मिनट रखने से पोहे की सोकिंग अच्छे से हो गई है। एक तिहाई कप से आधा कप पोहा आप इसके साथ ऐड कर सकते हैं। पोहे की जगह आप ब्रेड क्रम्स या फिर ताज़ी ब्रेड स्लाइस का मिक्सी में घुमा करके उसका चूरा भी ले सकते हैं। पोहे को करना है मिक्सचर के साथ अच्छी तरीके से मिक्स। मिक्स करने के बाद इसको टेस्ट करना है और फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक मिर्च का फ्लेवर रखना है। पोहा अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। मिक्स हो जाने के बाद आप देख सकते हैं मिक्सचर कितना ज़्यादा टाइट बनकर तैयार हुआ है। पंद्रह से बीस मिनट रखने से पोहा कितना ज़्यादा खिला खिला सा हो गया है।
पोहे की सोकिंग अच्छे से हुई है। सोक हुए पोहे से मैं इसकी टॉप लेयर दूंगी। टॉप लेयर देने के लिए आप ब्रेड क्रम्स, कॉर्नफ्लेक्स या फिर ओट्स कुछ भी यूज कर सकते हैं। सलरी बनाने के लिए आधा कप मैदा लेनी है और एक चौथाई कप लेना है कॉर्नफ्लोर। आधी छोटी चम्मच नमक ऐड करके मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूंगी और इसका घोल बनाकर तैयार करूंगी। पानी थोड़ा थोड़ा करके डालना है, बहुत सारा एक साथ नहीं डालना। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए घोल बनाकर तैयार करना है। घोल ना तो बहुत ज़्यादा पतला और नहीं बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। ये देखिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ घोल बनकर तैयार हो गया है। मुझे इसमें आधा कप के करीब पानी लगा है। फिलिंग के लिए एक चौथाई कप ले रही हूँ मोज़रेला चीज़। यहाँ पर मैंने मोज़रेला डाइस्ड चीज़ ली है। चीज़ आप कोई सी भी ब्रांड की ले सकते हैं। स्टफिंग को डिलीशियस बनाने के लिए एक छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और इसके साथ साथ एक छोटी चम्मच ओरिगेनो या फिर पिज़्ज़ा सीजनिंग, इन सबको मिक्स करके यहाँ पर हमारी झटपट स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। अब मैं स्क्वायर्स बनाकर तैयार करूँगी। स्क्वायर्स बनाने के लिए आप ले सकते हैं स्क्वायर शेप में या फिर राउंड शेप में कटर। कटर आप कोई सी भी शेप में ले सकते हैं, जिस शेप में कटर लोगे उसी शेप का स्टार्टर बनकर तैयार होएगा। कटर के अंदर लगा देना चारों तरफ अच्छी तरीके से तेल। एक ही साइज के स्क्वायर्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया एक बड़ा चम्मच। एक बड़े चम्मच के लेवल में लेना है मिक्सचर। एक स्क्वायर्स बनाने के लिए दो बड़े चम्मच मिक्सचर लगेगा। एक बड़ा चम्मच मिक्सचर लेने के बाद मैं एक और बड़ा चम्मच मिक्सचर ले रही हूँ। दो बड़े चम्मच मिक्सचर लेने के बाद मिक्सचर को देनी है हल्की सी शेप। हल्की सी शेप देने के बाद एक मिक्सचर को डाल देना है कटर के अंदर। कटर के अंदर मिक्सचर को एक साथ चारों तरफ को फैला देना है। चारों तरफ मिक्सचर फैलाने के बाद इसमें करना है एक हल्का सा गड्ढा। गड्ढा बहुत ज़्यादा गहरा नहीं होना चाहिए, बीचों बीच सेंटर में होना चाहिए। जहाँ पर हल्का सा गड्ढा किया था उस गड्ढे के अंदर डाल देनी है चीज़। अगर आप चीज़ खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप कद्दूकस किया हुआ पनीर ले सकते हैं। चीज़ को बीचों बीच सेंटर में डालना है, चीज़ चारों तरफ को फैली हुई नहीं होनी चाहिए। बीच सेंटर में चीज़ डाल करके दूसरे वाले मिक्सचर से कर देना इसको कवर। पहले मिक्सचर को हल्का सा फैला देना है, फैला देने के बाद कर देना इससे कवर। कवर करने के बाद यहाँ पर आपका चीज़ इटालियन स्क्वायर्स बनकर तैयार हो जाएगा। रेसिपी बहुत ही कमाल की है, रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। कटर में तेल लगने की वजह से आसानी से बाहर निकल कर आ जाता है। चीज़ी इटालियन स्क्वायर्स बहुत जल्दी फटाफट से बनकर तैयार हो जाते हैं। इसी तरीके से सारे स्क्वायर्स बनाकर तैयार करूँगी। दोस्तों फ्रोजन वेज स्टार्टर ग्लास की और भी बहुत सारी रेसिपियाँ हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। वे सभी रेसिपियाँ एक से बढ़कर एक है, उन सभी रेसिपियों को एक बार ज़रूर देखिएगा। हमारी फ्रोजन बर्गर पैटी ने तो धूम ही मचा दी है, रेसिपी बहुत ही कमाल की है। ये देखिए सारे मिक्सचर के स्क्वायर्स बनकर तैयार हो गए। घोल रखे रखे थोड़ा सा फूल गया है। मैं इसमें एक बड़े चम्मच के करीब पानी और ऐड कर रही हूँ। मैदा और कॉर्नफ्लोर का घोल रेडी है। स्क्वायर्स को घोल में डीप करके इसको मैं पोहे के साथ करूँगी कवर। पोहे के साथ कवर करने से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार होएगा। पोहे के साथ कवर करते समय जहाँ जहाँ पर आपको ऐसा लगता है कि पोहा चिपक नहीं रहा, उस जगह पर थोड़ा थोड़ा घोल लगाएं और पोहे को चिपकाएं।
स्क्वायर्स के चारों तरफ पोहा अच्छे तरीके से लग जाना चाहिए। पोहे की कवरिंग जितनी ज़्यादा अच्छी होएगी, Cheese Italian Squares उतने ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे। हल्के हल्के हाथों से दबाते हुए पोहे को अच्छे तरीके से चिपका देना है। पोहे के साथ कवर करते समय आपको इसकी डबल कोटिंग करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ये देखिए, पोहे के साथ कवर होने के बाद ये देखने में कितना ज़्यादा डिलीशियस लग रहा है। इसी तरीके से सारे स्क्वायर्स को सैलरी और पोहे के साथ कवर करूँगी। अगर आपको इन्हें फ्रोजन करके रखना है तो फ्रोजन करने के लिए आपको लेनी है ट्रे। ट्रे के ऊपर लगा देना चारों तरफ अच्छे तरीके से ऑयल। फिर इसके बाद इसके ऊपर रखने हैं इटालियन स्क्वायर्स। इटालियन स्क्वायर्स को ट्रे के ऊपर रखते हुए आपको इन्हें एक रात के लिए या फिर पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीजर में रख देना है। जब तक ये फ्रीजर में रखने के बाद हार्ड नहीं हो जाते तब तक इनको फ्रीजर में रखकर छोड़ना है। पाँच से छः घंटे फ्रीजर में रखने के बाद हमारे स्क्वायर जो है वह बहुत ज़्यादा हार्ड हो गए हैं। इसके बाद इनको रख देना है जिपलॉक बैग में। जिपलॉक बैग में करके आप अपने चीज़ी स्क्वायर्स को फ्रीजर में पाँच से छः महीने या फिर छः से सात महीने आसानी से रख सकते हैं। इतने टाइम रखने के बाद ये ख़राब नहीं होंगे, ऐसे के ऐसे ही बने रहेंगे। बस यहाँ पर आपको इस बात का ध्यान रखना है, आपके फ्रीजर की कूलिंग अच्छे से अच्छी होनी चाहिए। फ्रीजर में से निकालने के बाद आप इनको किस तरीके से डीप फ्राई कर सकते हैं। डीप फ्राई करने का तरीका एकदम अलग है। जितने पीस आपको डीप फ्राई करने उतने पीस एक प्लेट में निकाल करके बाकी के बचे हुए पीस को रख देना है वापस फ्रीजर में। फ्रीजर में से निकालने के बाद स्क्वायर्स को पाँच से दस मिनट के लिए रखकर छोड़ देना है, जिससे कि हल्के से नॉर्मल हो जाए। पाँच से दस मिनट के बाद डीप फ्राई करना। डीप फ्राई करने के लिए तेल अच्छा खासा तेज़ गर्म होना चाहिए। तेल तेज़ गर्म होगा तो स्क्वायर्स में से चीज़ निकलने के चांस कम होते हैं। ठंडे तेल में कभी भी भूल करके आपको अपने स्टार्टर को डीप फ्राई नहीं करना है। तेल में डालने के बाद मैं इसको आधा से एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी। जब ये हल्के से सुनहरे हो जाएं तभी आपको इन्हें पलटना है। बार बार पोनी मारने से भी चीज़ निकलने के चांस ज़्यादा रहते हैं। एक साइड से सुनहरा हो जाने के बाद मैं इनको पलट रही हूँ। सुनहरे हो जाने के बाद इनको कढ़ाई में से बाहर निकालना है। कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर बनकर आया है। अगर आप इनको पेशन के साथ डीप फ्राई करोगे तो ये फटेंगे नहीं, इसमें से चीज़ बाहर नहीं निकल कर आएगी। अब मैं कर रही हूँ इसकी प्लेटिंग। आप इसको हरी चटनी के साथ, टमाटो केचप के साथ या फिर अलग अलग फ्लेवर की मेयोनीज के साथ सर्व कर सकते हैं। गरम गरम Cheese Italian Squares खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होते हैं। इसके अंदर की जो चीज़ी फीलिंग होती है वह तो बहुत ही ज़्यादा खाने में डिलीशियस लगती है। चीज़ की स्टफिंग के साथ इटालियन स्क्वायर्स देखने में कैसे लग रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो देर मत कीजिए, फटाफट से बना डालिए Cheese Italian Squares. यह रेसिपी यूनिक है। रेसिपी पसंद आई है तो रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसी तरीके से आपको ऐसी ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपीज मिलती रहे। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हैप्पी COOKING. बने रहिए मेरे साथ FREE COOKING में। इस टेस्टी रेसिपी के साथ फुल एंजॉय कीजिए। अगली रेसिपी के साथ फिर मिलूंगी। Tata, bye bye.